पर्फॉर्मंस का टेंशन एक चक्र विव इसके बारे में आज बात्चीत करते हैं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक करेकर में मनोविकार सेख्सरोग सम्मोहन तथा व्यस्टन मुक्ची तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं मेरे पास में लड़का था 25 साल की उमर वो इसलिए आए कि उसको अभी ऐसा लगदा है कि मैंने खुद कुछी करना चाहिए और वो खुद कुछी करे तो यह अच्छा है और हुआ कि मुझे अभी देद्व मेने बाद में शादी करना है क्योंकि एम डेड़ मेने बाद में आप इसको बढ़र बढ़र विचार आए कि मैं सेक्स करने के लिए योग्य नहीं और मैं सेक्स करोंगा कर सकुंगा नहीं मेरे पतनी के साथ में बला यह आया कहां से तो वो आया ऐसा कि भई कम से कम छे मेना पहले उसने अपने गल्फरेंड के साथ में सिक्स किया तो उसमें वो फेल हो गया अब उसमें वो फेल हो गया उसने गल्फरेंड को अपने कमरे में लाया था वहां उनका कांटक्ट हो गए चे महीने से मतलब जब वो फेल हो गया तब से वह देख रहा है और जयासे विचार आ रहे है कि मैं आदमी में नहीं मैं पुरुष नहीं हो मैं सेक्स नहीं कर सकोंगा क्यों थे लो गया फिर रोज उड़कर वो देखता है कि अपना जो पेशैप अपना जो लिंग है वह कटो ओर हो रहा है उसमें टेंशन आ रहे हैं कि अभी तक हैं अभी क्यों नहीं आए तो क्या होगा है ऐसा और वह वह शाम तक वह टेंशन टेंशन तेंशन में रहता है तो एक-बार हस्त में तुन करने के समय उसको बराबर करी बwyचारी या में मैं सेक्स ने कर सकूंगा तो पहला 6 महिने पहले वह फेल हो गयर Defense मे Hern susa चकुम होगा था तीन मेने बार्द में कर लड़की के साथ में और और कोशिक किया उसमें भी वह फेल होगा चक्रविया कांसा न origin manage jKA चींशन राधा है मैं कर सकूं यौго कर सकूंगा जब लदकी के साथ कमें वह कोशिश करता है या तो looking focus ऑने और नजर कहा है नजरर पैनिस की ऊपर की अभी मतलब इस चक्रव में एक बार आदमी फस गया उसमें से निकलना बहुत कटिन हो जाता है। मैंने उसको बताया कि देख भईया अभी देड़ मेने बाद में शादी है शादी कर ले। शादी करने के बाद में फिर और उसको जो भी है बोल दे। कि जो भी हुआ है ऐसा ऐसा हुआ है और यह प्राब्लम मुझे है और इसमें से बिल्कुल अच्छा हो सकता है तो विकॉज इस मतलब अल्मोस इससीचुएशनल परफॉर्मेंस एंग्साइटी है। उसमें ठीक हो जागा कोई प्राब्लम नहीं क्योंकि वैसा हस्तमेशन कर सकता है कोई प्राब्लम नहीं उसमें। नहीं नहीं बोले मुझे पहले अच्छा करो और बाद में मैं शादी करूँगा ने तो फिर मैं आत्मत्या कर ले तो। काफी कंसिलिंग किया उसको फिर मैने कुछ मेडिसन दिया जो मेडिसिन उसको एंग्साइटी कम करेए। और उसको counseling करने के बाद में उसको बता है कि देख आपको क्या करना पड़ेंगा अभी आपको एक तो उसको लड़की को अभी confidence मेलो उसको बता दो कि देख मुझे ऐसा ऐसा problem है और शादी के बाद में ये पुरा ठीक हो जाएंगा ऐसा मुझे डॉक्टर ने कहा है पुरा clear ब हो जाएंगा अपना फैमिली का नाम है वो खराब हो जाएंगा लोग बोलेंगे अलग अलग बाते करेंगे तो ऐसा कैसा होगा तो भी शानती रखो सब ठीक हो जाएगा शादी के बाद में कभी मेरे पास में आ जाना और अभी मैंने उसको बला भी test मत करो कहीं जाएंगे आप test करेंगे तो फिर से वह होगा आप फेल हो जाएगे और test करेंगे फेल होगा तो फिर और तकली वाला कारेकर में तो जिनको जिनको यह problem उनने कभी test नहीं करने का है तो जब जब test करने जाएंगे तो failure हो रहे हैं लोगों को क्या करता हूं उनको मैं counseling के लिए बुलाता प्यार करो हग करो किस करो मतलब जितना आपको पहले इंट्रकोस करने के अलावा मतलब वह चुड़के बागी सब कर जो करना है मगर उसकी पीछे में जाओ किम उसे वह कर नहीं है एक दो दिन तीन दिन ऐसा होने के बाद में दिरे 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 आपको confidence आजाएंगा आपको करेंगे और दिरे दिरे सब कुछ अच्छा हो जाए तो यदि उनको सभी patient को ऐसा बोलते है तो दिरे दिरे वह अच्छे हो जाते है और उनका ठीक हो जाता है मगर दिमाग में इसने ऐसा वीचार किया कि नहीं होता ही नहीं है संभव नहीं है और अभी तो मुझे प्रविए में फसे होए यह आपको अच्छा लगा तो जरू लोगों को शेयर करो थैंक यू भरिमच जाता है